देखिए इस playlist में हमने अभी तक lambda expression, functional interface, stream and date and time पढ़ लिए इस video में हम पढ़ने जा रहे हैं optional class के बारे में Optional पढ़ने से पहले एक scenario लेता है एक method बना लेता है private, static, string written करता है get name ये कहलेगा एक id लेगा function मना रहे हैं एक id लेगा ठीक है और database में एक table है, कुछ भी है, ठीक है database में जाएगा, ठीक है एक table के अंदर जाएगा, उस id corresponding एक नाम पढ़ा होगा ये क्या है, बन्दे की id है, ठीक है उसका नाम return करना है, ठीक है तो यहां पर कुछ कुछ होगा, बहुत ही अगड़ा काम होगा यहां पर, ठीक है ना, की dm में जाएगा और नाम उठाएगा, ठीक है बहुत बढ़िया, get from db, दो चीजे हो जकती है, या तो उसको वो नाम मिलेगा, उस id corresponding या नहीं मिलेगा, ठीक है अच्छा, माल लेते हैं, मिल गया है, return, नाम मिल गया है, उसको राम, कोई दिक्कत नहीं है, मैं इसको यूज कर लेता हूँ, मैं इसको कर लेता हूँ, ठीक है, क्या करता हूँ, get name, कुछ भी id दे दी, ठीक है, alt enter किया, name आगया, अब मेरे को print कराना है, मेरे को print कराना है, name.to uppercase, ठीक, कोई दिकत नहीं है, हो जाएगा, ठीक है, कुछ नहीं कर रहे है, मान रहे हैं, कि इस id का use कर रहे हैं, और जो राम आ रहा है, वो dv से आ रहा है, ठीक है, ये मान रहे है, बहुत बढ़िया, फिर उस नाम को uppercase में print करा रहे है, run करते हैं, run किया, तो राम आ उसने कर जाए है, return null, ठीक है, अब क्या होगा, नाम क्या होगा, null होगा, print क्या होगा, यहां पर आ जाएगा, null pointer exception, ठीक है, null pointer exception, कह रहा है, कि यह क्या null है, और null dot to uppercase कर रहे हो, null पर uppercase करना जा रहे हो, null pointer देगा, null पर क्या method लगाओ गया, समझ रहे हैं, तो इस main method को पत ही नहीं है, कि get name null भी return कर सकता है, समझ रहे हो बात को, जयां दीजेगा, फिर से बता रहा हूँ, इस main method को पता ही नहीं है, कि यह जो get name method है, यह null भी return कर सकता है, या तो हम इतने चतुर हों, कि हम ही, यहां पर हर बार, माल लेते हैं, हमारे पास 100 method है, ठीक है, अब 100 method कुछ नहीं कुछ return करेंगे, ठीक है, अब, जब वो कुछ return करेंगे, उनको use करने से पहले, मैं check कर लूँ, कि जो return कर रहा है वो, जैसे कि यहां पे नाम return हो रहा है, कि वो null तो नहीं है, अगर null नहीं है, तब ही क्या करा हो, तब ही इसको upper case में convert करो, ठीक है, run किया, अब null pointer exception नह ही आया है, सभी बात है, अच्छा, लेकिन यह क्या if fall to का code है, यह जो चीज है, यह कितनी बार use करूँगा, यह तो अभी लग रहा है आपको कि हाँ, एक ही तो if का check है, लेकिन, हजार method है, हजार मैं if check करता फिर रहा हूँ, अगर मालो नहीं भी किया है, obviously, कब तक करूँग स्ट्रिंग रिटर्न नहीं करूँगा, बताता हूँ, क्या करेंगे, हम करेंगे, यहां लेते हैं, कि स्ट्रिंग नेम इस इक्वल टू जो राम आया था, यहां पर तो obviously, डी बी साया होगा, माल लेते है, इसको हटाई देता है, तो यहां पर obviously, directly नेम रिटर्न ना करके, मै क्या रिटर्न करूँगा, optional का एक object, अब इसका मतलब क्या है, optional लिखता हूँ, optional.off, और यहां पर लिखूँगा, नेम, ठीक है, obviously, यहां पर हम string रिटर्न कर रहे है, तो यहां पर हमने optional रिटर्न करवा दिया, तो getName यहां पर क्या कर रहा है, optional रिटर्न करेगा, alt, enter, name इसका फायदा भी है, यहां पर मैं नेम पर method लगा सकता हूँ, कैसे, if present, is present, or else, यह सब method लगा सकता हूँ, तो मैं यहां पर लग सकता हूँ, is present, तो at least मुझे पता तो चल जाएगा, कि since optional return हो रहा है, इसका मतलब है, वो null हो सकता है, तो मेरे को null check लगाना पड़ेगा, पता ही नहीं चलता, उसको पता ही नहीं चलता, कि मुझे null check लगाना भी है, अब मैंने यहां पर optional, ram ही print करवा दिया है, तो यहां पर dot get कर लेते हैं, तो ram print हो, बहुत सभी, एक method है, is present, यह क्या करता है, यह condition check कर रहा है, if के अंदर है, यह boolean return करेगा, ठीक है, एक और method है name dot if present, यह देख रहा है, क्या कर ले रहा है, consumer क्या करता है, लेता है, देता कुछ नहीं है, ठीक है, लेता है, x parameter लिया, और मैंने print करा दिया, s-u-t-x, ठीक है, तो क्या हो रहा है, कि अगर नाम में value पड़ी होगी, नहीं होगा, तो यह consumer चल जाए, consumer क्या होता है, लेता है, देता कुछ नहीं है, ठीक है, इसने लिया है parameter, return कुछ नहीं किया है, उसको use कर लिया, print कर दिया, एक बात है, run करके देखते हैं, क्या आता है, obviously na, obviously, ram print हो जाएगा, आप देहान से, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने dot get नहीं किया, ठीक है, name dot if present, ठीक है, अगर वो present ह होगा ना, नाम में value रखी होगी, तो जो lambda expression में pass होगी value, वो optional के अंदर वाली ही होगी, optional क्या है, एक box की तरह माल लीजे, ठीक है, तो box से निकाल के ही, यहाँ पर pass होगी value, ठीक है, obviously, यहाँ पर मैं क्या का सकता हूँ, इसको method reference से replace कर सकता हूँ, ठीक है, system dot out colon colon printer, ठीक बा null भी हो सकता है, obviously, इसलिए तो कर लेता हूँ, अगर मैं इसको हटा देता हूँ, cut कर लेता हूँ, इतने से code को ही, और इसको compile करने कोईश करता हूँ, तो compile हो रहा, बहुत पढ़िया, अब paste कर देता हूँ, अब इसको चलाता है, यहाँ पर null pointer exception आगे है, यहाँ अब भी null pointer exception काम करता है, इसको debug करता है, और देखते हैं कहां फटा है हमारा code, तो code यहीं फटिया है, optional of null पर ही, तो इसके लिए अगर अगर आपका जो value है, वो null हो सकता है, तो आप यहाँ लिखेंगे, optional.off nullable, ठीक है, optional.off nullable, इसको बदा सल जाया है, यहाँ यह जो अंदर दे रहा मैं जो box करना चीज़ रख रहा हूं, वो null भी हो सकती है, ठीक है, फिर से debugger लगा लेते हैं, दोनों तरफ, चलाता है, ठीक है, यहाँ पर है, इस line पर है, ठीक है, get name के अंदर जाएगा, बहुत सही, next line, optional.off nullable, of null चलेगा, ठीक है, चल गया, इतना तो चलिया है, ठीक है, अब चेक करते हैं, name.is present, present है क्या, नहीं है present, ठीक है, तो यह block नहीं चला, सही बात है, फिर, सेम चीज़ यहाँ पर होगी, is present, name.is present है, नहीं है, तो यह नहीं चला, ठीक है, आप चेक करेगा, name.is present, consumer वाला, यह भी नहीं चलेगा, ठीक है, तो हाँ भाई, null pointer exception से बच गय हमारा काम होगी है, पहली बात यह, ठीक है, दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है, कि अगर, optional.off कर रहा हूं है, null, तो null pointer exception आ जाएगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, optional.off nullable करना पड़ेगा, तो अभी तक हमने देख लिया, कि optional, क्या होता है, एक box की तरह होता है, ठीक है, उसके अंदर हम वो चीज़ डाल देता है, जो null हो सकती है, return type method का optional बना देंगे, इससे बसल जाएगा, सामने वाले को, जो call कर रहा है, कि हाँँ चीज़े null हो सकती है, तो मुझे चेक करना पड़ेगा, ठीक है, अच्छा, optional को कैसे करेट करते है, optional.off, ठीक है, या फिर optional.off nullable, चेक कैसे करते है, optional का object जाएगा, उसको माल लेते है, box, box.if present, या फिर is present, या फिर box.if present, ये boolean written करता है, and box.if present, यहाँ पर आपको consumer देना पड़ेगा, ठीक है, त करना है, तो आप ऐसे भी कर सकते है, optional.empty, same चीज़, खाली box written कर रहा है, ठीक है, तो हमें बसल गया है, कि optional create कैसे करते है, optional.off, optional.is empty, optional.off, nullable, get कैसे करते है, dot gets से, सिंबल से बात है, check कैसे करते है, if present, या फिर is present, ठीक है, बहुत सही, ठीक है, यह हटा जए थोड़े दिर क एक default value हम return करें, तो name.or else, ठीक है, अचा जब बताता हूँ, अगर देखो, मैं name.get करता हूँ, यहां पर तो नाम आ जाएगा, ठीक है, obviously, यहां पर मैं print कर सकता हूँ, यहां पर लिखते है, name to be used, ठीक है, इस नाम को मैं use कर लूँगा, ठीक है, यहां पर मैं call कि optional, और यहा इसलिए यहां पर null pointer exception कर सकता हूँ, name.is present, अगर ऐसा है, तो name.get कर ले, नहीं तो null, ठीक है, तो यहां पर क्या होगा है, देखो, अगर present है, तो get करो, नहीं तो null, तो क्या एसको to null नहीं नहीं पर लिखते हूँ, तो DEVOLT सब aperture इसको मैं देखके लिज़एता हूँ यहां से एंपटी बक्यारिटरन कर रहा है तो इस केस में ने और अगर यहां पर नाम होता जैसे कि ऑफन डॉट ऑफ मैं करता हूं तो ऑफिसली श्याम प्रिंट हो जाएगा मेरा ठीक है क्योंकि और एल्स नहीं चलेगा फिर डिरेक्ट नेम डॉट गेट चलेगा जिस तरह से फिरॉलल अरे कि यहां पर भी हम खोड़ा है क्या क्या आ शाय कर रहो pa घीक है नहीं पर और बड़ा यहां तो सिंपली हम चोटी सी एक्स्प्रेशन यूज कर रहे हैं लेकिन अगर बहुत बड़ा मैथड है माल लेते हैं कुछ कर रहे हैं और फिर जाके हम रिटर्न कर रहे हैं हाप पर क्या एन या फिर कुछ भी डिफॉल्ट में तो इसलिए हाँ पर हम लेंडा OR eels करना है तो एक को थर्म है और ये करता है छोटा करता है इस इसलिए premi नहीं exception आएगा नहीं आएगा क्योंकि हापे तो श्याम है तो इसके लिए हमें यहाँ पे या तो optional.mt या फिर optional.off नल कर देता है ठीक है empty वाला कर देता है अब अगर चलाएंगे तो exception कौन सा होगा no such element exception ठीक है ना no such element exception अब जैसे intelligent बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं तो हमने देख लिया है optional क्या होता है क्या जरूत पड़ियों कि सब्सक्राइब करना पड़ेगा अपनी साइड अच्छा फिर हमने देखा option को create कैसे करते हैं अगर जैसे हां पर यहां पर इंटीजर भी आ सकता है इस्ट्रेंट भी आ सकता है अब विसली समद्रेबात को यहां पर अच्छा फिर हमने देखा बाई optional.off से create कर सकते हैं optional.off inalable से create कर सकते हैं and optional.empty से खाल यह option रिटरं कर सकते हैं फिर हमने देखा हम चैक कैसे करें उसको इस प्रेजेंट से करेंगे फिर हमने देखा कि अगर default चाहिए default value चाहिए अगर खाली है option और मुझे को default value चाहिए तो हम दो तरह से कर सकते हैं or else or else get अगर action throw करना है तो और else throw and obviously नहां पर string, student, integer कुछ भी यूज करें आप देखेगा दिहान से आपना directly option को भी यूज कर सकते हैं माल लीजे आपका काम यह है आपका काम यह है कि optional आया यह optional नेम आप इस नेम पर ना जो optional है नेम के है optional तो आ यह रहा बालकि थोड़ी देर के मैं इसका नाम ही optional दे रहता हूं, option का object है, optional.map functionality दे रखिया, उससे क्या होगा, यह के लिए रहा है, function करता है, कुछ काम करकलाता है, लेता है और देता भी है, लिया इसने कुछ, क्या लिया होगा, optional के अंदर जो चीज रखी है वो ली होगी, यानि यफिशने की हैं, माल देता है, मिरे को आपर पर केस में करना है, तो मैं अपर केस में करना ही कर सकता ही, और इसका कई रटेन की क्या होगा? Optional 1 तो हम Optional को इस्तमाल भी कर जगते हैं यहाँ पर मैंने का किया, अगर यहाँ पर माल लेते हैं यहाँ पर मैं return करता हूँ, राम को return करता हूँ राम को return किया मैंने small method, ठीक है, फिर राम यहाँ पर आया, इस वाले बकसे में इस बकसे के अंदर हम, हम ही चले गए इस बकसे के अंदर, खीक है, और निकाला नी हम ही चले गए, हम ही पहुँच गए बकसे के अंदर और जो राम रखा हुआ था उसको मैंने capital RAM बना दिया और बकसे में ही है, हम आ गए बाहर बकसे से फिर हम इस optional one के साथ, obviously कुछ और भी कर सकते हैं लेकिन हम अब चाहते हैं, वो जो अंदर पड़ा हुआ है, बकसे के अंदर capital RAM अब मैं निकालू उसको, तो निकाल लेते हैं optional one dot if present system dot out colon colon print talent, control shift f10 चलाया, run करके देखते हैं, क्या आता है capital RAM आ गया, तो कहानी का सार क्या है इससे बताना कह चाहता हूँ, मैं इससे बताना यह चाहता हूँ कि हम, दो तरह से हम चीजों से deal कर सकते हैं, या तो बकसे के अंदर जो चीजे हैं, वो निकाल के हम खेल लें उससे, ठीक है, जैसे हमने क्या किया, पहले, पहले क्या किया था, कि option के अंदर जो RAM पड़ावा था, उसको निकाला then capital में कर दिया उसको, या फिर क्या कर सकते हैं, खुद बकसे के अंदर जाके, उसी को हम use करें, उस छोटे RAM को, बड़े RAM में convert किया, बकसे के अंदर जाके, ठीक है, और तो हम इसको अब फिर से, हहाँ पर क्या return हो जाएगा, तीन return हो जाएगा, ठीक है, जो उसकी length है, RAM की, ठीक है, अच्छा यहाँ पर एक bracket extra आ गया था, ठीक है, चलाता है, ठीक है, तीन आ गया, बहुत ही बहतरी, मज़े आगा है, ठीक है तो इस ट्राइ कीज़ेगा, ठीक है, काफी से चीज़ है, इस वीडियो में इतना ही, next वीडियो की link आपको इस card पर मिल जाएगे,